कि नौ एक्सराइज 2.3 अनेक्स टॉपिक इस रिमाइंडर थियुरम में दो मैथर्ट होते हैं रिमाइंडर फाइंड आउट करने के वन कि वन इन था किसे बॉक्सराइज 2-3 मत करने अगर आप से पूछा जाता है कि आप इस तरीके किसी पॉलिनोमिल को डिवाइड करें किसी दूसरे polynomial से reminder find out करें और वो question short question है सो आपका method यह रहेगा कि जिससे भी आपको divide करना है आप उसको 0 के equal रहेंगे let x plus 1 equals to 0 तो यहां से आपकी variable x की value find out होगी 1 यहां plus का है इसकी side change होके जब यह आपका right side में जाएगा तो यह minus का हो जाएगा then we have to put this value x equals to 1 in this polynomial wherever you have x there you have to put minus 1 like x cube की जगह आपको put करना है minus 1 का cube then फिर x square की जगह minus 1 का square x की जगह minus 1 then 1 तो 1 ही है now minus की power जब भी odd number रहती है तो आपका answer हमेशा minus में रहेगा so minus 1 का cube is equals to minus 1 then minus की power even number है तो answer plus में रहेगा तो minus 1 का square is equals to 1 3 into minus 1 is minus 3 then plus 1 now we have minus 1 plus 3 minus 3 and plus 1 minus 1 से plus 1 cancel हो जाएगा plus 3 से minus 3 cancel हो जाएगा and your reminder is equals to 0 यह method है without division का without division का जब आपको divide करके reminder निकालने को बोलाओ but आपका question long question ना हो short question हो now it's turn about long question अगर यही same question आपका long question आजाता है तो फिर आप कैसे find out करेंगे तो आपके पास यह long division method रहेगा आपको इस तरीके से divide करके reminder find out करने है आपको यह polynomial अंदर रखना है और यह हम बहार रखेंगे जिसे हमें divide करना है अब आपको इसकी भी first term लेनी और इसकी भी first term लेनी आपको आपके पास आना चाहिए xq तो आप इस x को इसकी first term को किस से multiply करें कि आपके पास x cube आजा है कि जो पावर आपके पास आएगी वह उपर वाली उसी पावर के नीचे लिखना है अगर आपके पास x square आए तो आपके नीचे ही लिखा जाएगा और x cube वाली पावर के नीचे ही लिखा जाएगा अब जब भी हम divide करते हैं तो term को minus किया जाता है तो plus का x cube minus का x cube काट हो जाएंगे plus का 3x square minus का x square minus होके आप कांचर आएगा plus का 2x square ये terms as it is उतरेंगी अब हमारे पास जो first term आई है वो है 2x square तो हम इस x को किस से multiply करें कि 2x square आ जाए तो 2 plus x 2x दोनों से हमें multiply करना है तो 2 plus x 2x दोनों से हमें multiply करना है x को तो आपको इन दोनों को multiply करके you will get minus 2x क्या अब इसी 2x को 1 से भी करेंगे तो आप cancel आएगा plus 2x again x को x के नीचे ही उतारेंगे अब दुबारा division में हमें minus करना होता है तो signs change हो जाते है plus का 2x क्या है minus का हो जाएगा plus का 2x है minus का हो जाएगा यह cancel हो जाएगा plus का 2x के minus का 2x के 3 में से 2 गए तो x आगया 1 का 1 as it is now you have x plus 1 अब हम x को किस से multiply करेंगे x ही आजाए तो simple है 1 से तो 1 से multiply करेंगे हम इसे तो x आगया अब इसी 1 को इस 1 से भी multiply करेंगे तो आपके पास again 1 आगया अब again आपके signs क्या हो जाएगे change plus का x है minus का हो जाएगा plus का 1 है minus का हो जाएगा तो यह भी cancel और यह भी cancel तो आपका answer बढ़ेगा 0 यह again आपका reminder 0 आगया question सेम था तो आपका reminder दोनों ही method से same आएगा reminder के value में कोई difference नहीं आएगा आपको ध्यान इस बात का रखना है कि यह method जो है वो थोड़ा time-consuming method है तो यह आप तभी opt करेंगे आप जब आपको long question में दे रखाओ अगर आपको simply बोला है reminder find out करो in short question तो आप यह short form वाला method यूज करेंगे because this method takes time so now our exercise 2.3 this is our exercise 2.3 तो आपको प्यूज करेंगे